आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है कोशिका कला के तरल मोजेक, फ्लूइड मोजेक मॉडल समझाइए। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। ठीक है, तो यह जो कोशिका कला का जो फ्लूइड मोजेक मॉडल है, जिसे क्या कहा जाता है, जिसे तरल मोजेक मॉडल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? इसे तरल मोजेक मॉडल भी कहा जाता है। ठीक है, इस मॉडल को 1972 में, इस मॉडल को 1972 में सिंगर एवं सिंगर एवं जो निकोलसन थे, सिंगर तथा जो निकोलसन थे, उन्होंने इसको प्रस्तावित किया था। ठीक है, इस मॉडल के अनुसार जो कोशिका कला थी, इस मॉडल के अनुसार जो कोशिका कला थी, उस कोशिका कला के जो मध्य का जो लिपिड था, कोशिका कला के जो मध्य का जो लिपिड था वह कैसा था? वह द्विस्तर, वह द्विस्तर और जो फॉस्फोलिपिड, द्विस्तर फॉस्फोलिपिड का बना था, द्विस्तर फॉस्फोलिपिड का बना हुआ था। ठीक है, इससे क्या होता था कि जो फॉस्फोलिपिड थे उस फॉस्फोलिपिड के ध्रुवीय, फॉस्फोलिपिड के ध्रुवीय तथा जलरागी जो गोलाकार यानी कि जो परिधि या जो प्रोटीन है उसकी जो परत थी, परिधि या जो प्रोटीन परत थी, उस प्रोटीन परत की ओर वह क्या थे, वह विन्यस्त होते हैं। ठीक है, तथा जो प्रत्येक फॉस्फोलिपिड थे उस प्रत्येक फॉस्फोलिपिड की जो अणु जो दोनों ओर जो अध्रुवीय और जल विरागी यानी कि अंदर की ओर वह क्या थे, अंदर की ओर व्यवस्थित रहती थी। ठीक है, तथा जो कोशिका कला थी, क्या थी, जो कोशिका कला थी या किसी भी जैव कला में जो दो प्रकार के जो प्रोटीन रहते थे वह पाए जाते थे। ठीक है, प्रोटीन पाए जाते थे दो प्रकार के, जो कि आंतरिक कोशिका कला में गहरे और धसे होते थे, गहरे रहते थे और कैसे रहते थे, धसे हुए रहते थे। ठीक है, यानी कि इन्हें आसानी से क्या नहीं कर सकते हैं, इन्हें आसानी से अलग नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तथा जो कोशिका कला थी उस कोशिका कला में, उस कोशिका कला में जो फॉस्फोलिपिड के जो अणु थे उन फॉस्फोलिपिड के अणुओं की जो विशिष्ट विन्यास, फॉस्फोलिपिड के जो अणु थे उन फॉस्फोलिपिड के अणुओं की विशिष्ट विन्यास विशिष्ट विन्यास के जो जलरोधी अवरोधक का कार्य करते थे। जो विशिष्ट विन्यास था वह क्या करते थे? वह जलरोधी अवरोधक का कार्य करता था। ठीक है, इसमें क्या होता था? इसमें होकर केवल जो लिपिड था, इसमें होकर केवल जो लिपिड था वह कैसा था? वह घुलनशील पदार्थ था जो कि आर पार जा सकता था। ठीक है, तथा कुछ बड़ी, तथा कुछ बड़ी जो समाकलिन, जो गोली या फिर जो टनल प्रोटीन की भांति कार्य करती थी, यानी कि आसपास उसमें क्या कर सकते हैं, लिपिड आसपास इधर से उधर जा सकते थे। ठीक है, तथा जो कलाएं थी उन कलाओं में जो कुछ प्रोटीन थे या जो कुछ विशिष्ट प्रोटीन थे वह ग्लाइको, वह जो ग्लाइकोप्रोटीन थे उन ग्लाइकोप्रोटीन से मिलकर वह ग्लाइको, ग्लाइकोप्रोटीन, जो ग्लाइकोप्रोटीन थे उन ग्लाइकोप्रोटीन अणुओं के साथ मिलकर या अणुओं के साथ जुड़कर ग्लाइकोलिपिड व ग्लाइकोप्रोटीन बनाते थे। क्या बनाते थे? ग्लाइकोलिपिड तथा ग्लाइकोप्रोटीन बनाते थे। ठीक है, और जो कोशिका कला थी उसमें पाई जाने वाले जो रिसेप्टर थे वह प्रोटीन कोशिका में जो पदार्थ रहते थे उनकी सूचनाओं को आवागमन में मदद करते थे। ठीक है, तथा इस मॉडल के जो प्रस्तुतकर्ता थे उन्होंने इस मॉडल की जो व्याख्या की थी वह प्रोटीन के जो समुद्र में प्रोटीन रहते थे उस प्रोटीन के जो हिमखंड थे उस हिमखंड के रूप में करी थी। ठीक है, यानी कि जो तरल प्रकृति थी उसमें विस्तार, अंतर्गमन, विलोपन, पुनर्निर्माण, इन सभी की व्याख्या उन्होंने करी थी। ठीक है, तो हमारा जो उत्तर है वह यहीं समाप्त होता है। आशा है कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया हो। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।